according to space weather.com हम लोग को एक चीज़ पता चला जो पावफुल सोलर स्टर्म होता है वो हम लोग का आर्ट पे वीसेंटली अप्रोच करा है जो एक तो 1.6 मिलियन स्पीट किलोमेटर से और वो स्टर्म हम लोग का एप्रोक्सिमेटली सांडे या मंदे हो सकता है और स्पेसवेटर.com से हम लोग को एक और सीज़ बोला है कि जो सिग्निफिकन इंपेक होगा हम लोग का रीजन पे रीजन ऑफ स्पेस पे जो डॉमिनेट कर देगा मतलब हम लोग का आर्ट्स मैगनेटिक फील को डॉमिनेट कर देगा और सबसे इंपोर्टेंट जो वीव ऑफ से लाइटनिंग होता है जो सोला स्टर्म होता है देया विल बी वीव बीटिफुल सेलेस्टियल लाइटनिंग जहां पर हम लोग को नॉट और सौर्ट पोल के पीपल को देखने को मिलेगा और देपीपल लिविंग प्लोजर तो डीजर्यास के एक्सपेक्ट उसी और धेज़े करके वह स्पीड इंक्रीज भी हो सकते है एकॉर्डिन टु नासा सेटलाइट सिगनेल्स एंड इट मैट एंड और सबसे इंपोर्टेंट कॉंचान यह है कि सोलर इस्टर्म हम लोग का अर्ट में क्या क्या एफेक्ट देला सकते है तर्से कि स्पेस्वेटर. लोग को यह परद सेलक्टी जो आवट एत्मॉस्प्या अफ्ट जो बहुत ज्यादा ही टेद हो जाएगा और डारेक्ट एफेक्ट में पहुंचेगा और सबसे इंपोर्टेंट लीडिस कें कॉस्ट इंटर्फेरेंश जो हम लोग का जीपेस नेविगेशन हो या मोबाइल इंटर्फेरेंश मिलेगा जैसे दा करेंट इन पावर लाइन्स केंबी हाइव इस तो अभी हम लोग को सबसे इंपोर्टेंट है हम लोग को सेक्यूर्ट एक ही चीज में ध्यान देना है हम लोग को ज्यादा मोबाइल वागेड़ा यूस नहीं करना है उस ताम और जितना ह एड़ एड़ एडियो